नूर मोहम्मद ने सधे हाथों से डमरू को झटका दिया और उस ताल पर भालू ने करतब दिखाना शुरू किया।
भाई बंद अच्छा लगता है तो घरवाली अच्छी लगती है। माँ बाप मरेगा तो तू मर जाएगा, अरे मैं मरूंगा तो मर जाएगा। और लाजी बैठ जाओ, देखो कोई बच्चा।
बच्चे खुशी से ताली बजाने लगे, लेकिन ये क्या, यह तो असली भालू नहीं बल्कि इंसान ही भालू बना हुआ है।
तो ये भालू खेल तमाशा दिखाने के लिए आता है। सच बतलाइए, खेल तमाशा बतलाया काय के लिए भालू? हमारा पुराना पेशा भालू का खेल तमाशा व मदारी का खेल तमाशा दिखाने का था और 2006 तक मैंने खुद ने भालू का खेल तमाशा दिखाया। सरकार ने इस काम को बैंड कर दिया तो कुछ लोग हमारे जो है मल्लम बेचने लगे, कुछ लोग मंजम मंजन बेचने लगे, कुछ लोग मजदूरी करने लगे।
राजस्थान के टोंक शहर के मोहल्ला बहीर में मदारी या कलंदर समुदाय के लोग रहते हैं। वन्यजीव संरक्षण कानून के प्रभाव में आने के बाद धीरे-धीरे इनके भालू बंदर वन विभाग ने जमा कर लिए, जिससे इनका रोजगार छिन गया।
1972 में सरकार ने एक नियम बना दिया कि भाई जंगल के जानवर को रखना गैर कानूनी है। हम लोग पढ़े लिखे नहीं थे, हमारे पास में खेती की ज़मीन नहीं थी, हमारे पास में मकान की ज़मीन नहीं थी, हम घुमंतु जीवन जीते थे, हमें किसी प्रकार का कोई नॉलेज नहीं था और सरकार ने ये कानून निकाल दिया तो जिससे हमारे यहाँ पे बहुत बड़ी बेरोजगारी पैदा हो गई।
पुश्तैनी काम छिनने के बाद कलंदर समुदाय के हजारों लोग बेरोजगार हुए। कोई और हुनर न आने के कारण धीरे-धीरे गरीबी के दुष्चक्र में फंस गए। 60 साल के जमील अहमद ने 30 साल तक मदारी का काम किया और अब जब भालू नहीं रहा तो मजबूरन उन्हें भालू की तरह करतब दिखाना पड़ रहा है।
सदियों से हमारा काम था भालू का खेल तमाशा करना। हमें और कोई धंधा तो आता ही नहीं था। जब से हमारा बाप भालू सिलेंडर करवाए, जब से लोग परेशानी में रहते ही हैं। कोई बेलदारी करने जाता है, कोई आदमी कुछ खड्डे वड्डे खोदने चले जाते हैं, कोई लकड़ी काटने चले जाते हैं।
बड़ी बड़ी सिटियों के अंदर घुमंतु समाज के 50% से ज़्यादा आदमी, अगर आप प्लास्टिक बीनने वालों से पूछोगे तो उनमें से 50% से ज़्यादा घुमंतु समाज के लोग कचरा बीनने का काम कर रहे हैं। तो भालू का खेल तमाशा करने के बाद हम जो कटोरे में भिक्षा लेते थे तो भालू तो चला गया, वो कटोरा हमारे पास में रह गया। अब कालबेलिया पुंगी बजाता था और अपना सांप दिखाता था। सांप दिखाने के बाद में वो सांप की टोकरी के अंदर दान दक्षिणा लेता था। अब वो सांप तो उसके पास से चले गया, वो टोकरी उसके पास में रह गई। सरकार की तरफ से उनको किसी तरह से दूसरे रोजगार से नहीं जोड़ा गया। खेती उनके पास में नाम मात्र को नहीं है।
पूरे भारत में कलंदर समुदाय से भालुओं को वापस लेने का काम wildlife SOS नाम की एक संस्था ने किया। मोंगाबे-हिंदी ने संस्था के कार्यक्रम समन्वयक पद पर काम कर रही राखी शर्मा से जमा किए हुए भालुओं की स्थिति के बारे में बात की। उन्होंने बताया कि 2001 से 2009 के बीच यहाँ 300 भालू लाए गए, इनमें से 250 जिंदा हैं और अलग-अलग शहरों के चिड़ियाघरों में हैं। जब इन भालुओं को बरामद किया गया था तब सेहत के पैमाने पर इनकी स्थिति बेहद नाजुक थी। पोषण की कमी के कारण कई भालुओं को टीबी की बीमारी भी थी। बहुत से भालुओं के नाखून और दांत भी नहीं थे। कुछ भालू त्वचा रोग से ग्रस्त थे। इसके अलावा ऐसी भी जानकारी सामने आई कि भालुओं के हिंसक होने पर कलंदर उन्हें अंधा कर देते थे। मदारी भालुओं को डांस की ट्रेनिंग देने के लिए क्रूरता की सारी हदें पार करते थे, राखी दावा करती हैं। क्रूरता के सवाल पर नूर मोहम्मद कहते हैं,
पीटने से कोई भी जानवर नहीं सीखता है। इनको हम बड़े प्यार से, प्रेम से बार बार प्रैक्टिस करके सिखाते हैं। इनके साथ में यातना दे के मारने पीटने से तो भालू कड़वा हो जाता है, उसकी आदत बिगड़ जाती है। उसको बड़े प्यार से सिखाया जाता है। ये हमारी रोजी रोटी, अगर ये बीमार हो जाता है, हमारे बच्चे की जो दरगाह की मन्नत मानते हैं तो हम भालू के बारे में भी मानते हैं। हमारा लगाव भालू से ऐसा है जैसा एक बाप का बेटे से होता है। अगर भालू और बेटा दोनों बीमार हो जाएंगे तो हम पहले भालू का इलाज कराएंगे और फिर भालू का खेल तमाशा कम से कमा कर हम अपने बेटे का इलाज करा सकते हैं।
एक समय साल के आठ महीने घर से दूर गांव शहर घूमने वाले कलंदर समुदाय के लोग पारंपरिक काम छूटने की वजह से टोंक के मोहल्ला बहीर में रहने लगे। हालांकि ज़मीन पर अधिकार ना होने की वजह से इन्हें कभी भी बेघर होना पड़ सकता है।
यहाँ तलक्का के पचास प्रतिशत के पास में तो रहने के मकान भी नहीं है, वो सरकारी ज़मीनों पे तंबू लगा के रहते हैं। अब दूसरी आफत ये हो गई कि जहाँ हम तंबू लगा कर रहते हैं वो ज़मीन पहले बेकार थी, अब वहाँ आबादी हो गई, ज़मीन की कीमत बढ़ गई, तो आसपास के एरिए के दबंग और दादा किस्म के लोग क्या कहते हैं कि ये ज़मीन हमारी है। वो उस ज़मीन के ऊपर जो सरकारी ज़मीन है अपना दावा करते हैं और हमें वहाँ से भगाने की कोशिश करते हैं। तो हमारी जान के ऊपर ये जब तक का सरकार हमें कोई प्रूफ ना दे, कोई पट्टा ना दे, कोई रसीद ना दे, कोई अधिकार ना दे, तो हम उनको क्या बतलाएंगे। ये हमारी दूसरी समस्या। हमारे को वन विभाग में सबसे छोटी नौकरी चपरासी की या गार्ड की, या इतनी ज़मीन दे दो कि जिसमें हम खेती करें और अपने बच्चों का पालन पोषण कर सकें, हमें बड़ी नौकरी नहीं चाहिए। यार ये सरकार भालू के बारे में सोच रही है तो हम इंसानों के बारे में भी तो सोचे ना, हमारे जीवन के बारे में सोचे, हमारे बच्चों के जीवन के बारे में सोचे।
अब यहाँ के लोगों को उम्मीद है अपनी नई पीढ़ी से। गैर लाभकारी संस्था wildlife SOS की मदद से यहाँ के लोग हुनर सीख रहे हैं। यहाँ की लड़कियाँ कपड़ों पर कारीगरी और आरातारी का काम सीखकर रोजगार पाने की कोशिश में हैं।
आरा तारी का सेंटर एसओएस ने यहाँ चलाया तो काफ़ी बच्चों ने वो आरा तारी का काम सीखा है। जहाँ बड़ी बस्तियाँ हैं वो सरकार ऐसे सेंटर चलाए कि जिससे हम लोगों को रोज़गार मिल सके, बच्चों की पढ़ाई लिखाई हो सके, ताकि हमारा भी भारत के अंदर योगदान हो, हम भी भारत के एक नागरिक हैं।